फिर्म जगत हो राजनेती हो या छेत्र हो व्यापार जुन्म फरेख के हर गली से गुजरे जो कहके खबरदार जुट का परदा पाश करेगा सच का पहरेदार हर तरह की खबरे लेकर पेश है मुंबई रफ्तार नमस्कार मैं हुँ सेयद शातना और आप देख रहे हैं मुंबई रफ्ता न्यूज फिल्म के बारे में लूम सर्थ बताएंगे मैं करदार का बता देता हूँ इसा केरेक्टर आफ मिकी जो एक NRI है और उसकी कहानी है भारत को जानने की समझने की उसके जर्नी है तो उसके जर्नी के जर्ये हमने लोगों तक बताने की कोशिश की है कि यह है इंडिया क्या है तो हर किसी का अपना अपना टेक है यह है इंडिया और यह है इंडिया So this is all about the mixture of ये है इडिया and ये है इंडिया So It's a beautiful character Mickie I really enjoyed working in this film So बाकी फिल्म के बार मैं सार आप बता पचिया हर भरती की फिल्म है आपकी अपनी फिल्म है कुछ चीजें लाइफ में ऐसी होती है Branded कपडे आप पहनते हो और भी बूल जाते हो कि आपके पेरेंट्स जो ते हो सबसे बड़ा ब्रैंड है उसमें ब्रैंडिंग है स्टार्डम नहीं चलता है आप जब पैदा हो या आज आप अपने मापाप को देखते हो तो आप यह नहीं बोलते हो ना कि यार मेरा बाप शारूख खान यह तो मैं इ इतना ही का हुआ कि आप 20 मही को सिन्हागरों में से जाके ज़रूर देखें अपने इस बात कि है कि कुछ सचा ही हमने कई है जो लोगों को कड़वी लगी है यह देश कैसे चलता है सिस्टम कैसे चलता है मीडिया कैसे ओपरेट होती है करप्शन का लेवल किया इस कंट्री म कि एक होने चीए बड़े-बड़े पैसे वाले जो लोग होते हैं वो 4-6 महीने, 2 महीने, 1 महीना, 2 दिन में कोट कचरी के मामलों से फ्री हो जाते हैं वही पे एक आम आदमी की चपल गिस जाती है इनसाफ की लड़ाई लड़ते हैं 20-20 साल तक उसे नहाई नहीं मिलता अगर इसको लेके मैंने यह कहा है कि आपकी कंट्री में डबल स्टांडर्ड है तो कुछ गलत नहीं का मैं भी मेरे स्टेट्मेंट के फेवर में हूँ कि आपको एक और पाकिस्तान, पाकिस्तान इसलिए कि एक बार बन चुका है, इसलिए मैंने पाकिस्तान बोला, अगर पाकिस्तान से इंटर्पेट हुआ वो डायलॉग और होते होते उसने कॉंट्रवर्सी का रूप ले लिया, जबकि यह फिल्म इतने अच्छे अवार्ड वगरा लेके आ रही है, इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिबल्स में इसको इतनी सा राना मिलिये, फेस्बूग गूगल हेट्वार्टर्स पर बुलाया गया, तो अपने दिमाग का इस्तमाल करें, कि अगर यह वाकई में इतनी कॉंट्रवर्शल होती, तो क्या इंटरनेशनल ओडियन्स इसको अक्लेम करती, आप इंडियन्स के कंपेरिटिवली वेस्टन जो लोग होते हैं, वो चीजों को ज्य कुछ एक आर्गुमेंट्स हुए थे डायलोग्स को लेके, जिनने जस्टिफाई किया गया कि क्यों यह डायलोग्स फिल्म में बोले गये हैं, बाकि कुछ एक वर्ट्स ते जो उन्होंने म्यूट किया हैं मूवी के अंदर, तो वो हमने उनको करके दी, अधर्वाइस अंक आप यह पूछिए कि दुबारा काम करना चाहिए और हम कर चुके अलवर हमारे हमारे चार प्रोजेक्टिट्स अभी तक आ चुके हैं और विदा ग्रेस ओफ गॉड हम अभी तक 26 से ज्यादा आवर्ड ले चुके हैं, मारे दो शौिट । फिल्म हैं चिकन मिल्यानी पार और फीच्ट फिल्म भी हमारी नेक्स मंत, और फीच्ट में स्टार्ट हो रही है इनका तो हरी प्रोजेक्ट मतलब हम दोनों का साथ में है तो एक मेंस बर्दी जो कि हमारी चीजें को लेकर होती है जो अजया एक अधिसके लेवल है कभी मैचूर है और जिसके रिजल्ट अच्छ ही निकलता है और अच्छ निकलता है तो इसलिए वी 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 गड़ द आवार्ट सो आव रेली एंजोए वर्किंग विद लों सार अर बाकी यह है इंडिया में भी बहुत मजा आया है आप अमारा एक मैसेज पुछ विजवाई एगा फिल्म फेर अवार्स या स्टार्डस जितने भी अवार्ड होते हैं उनको कि एक नया अवार्ड इंवेंट करें वो डाय हाड फैन अवार्ड एक दे मुझे कि हम दोनों डाय हाड फैने एक दूसरी तो और कोई भाता ही नहीं समझ महीं नहीं आता तो I think as a maker एक maker को freedom ची होता ह देखे ज़र्रली को होता है बड़े बड़े डीरेक्टर्स भी इस problem को face करते हैं सेट के ओपर stardum के आगे जागे करेटिविटी फिकी पड़ जाती है Stardum के आगे उनको कॉंप्रमाइस करना पड़ ता है गेवी सर के साथ मैं अइसा नहीं है मैंने कभी compromise नहीं किया वर्स सिचुएशन के अंदर इनों ने मेरा साथ दिया है, अची सिचुएशन में साथ दिया है, तो I think that is the only reason why we are working again and again. मतलब हालात समझें, कभी उन्होंने जब बोला कि compromise किया ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है, जब आपको पता है कि आपको वो फैसिलिटी या वो चीजे नहीं मिलने उसके reasons क्या है, वैसे ही अपना स्टार्डम या वो चीजे शो करते रहो तो उसका कोई फायदा नहीं है, मैं यह मा यहां पर भी double standard है, एक star को star कौन बनाता है, audience, यह भी double standard है, जब कि एक star को star बनाना चाहिए एक director को, क्योंकि एक पूरी मैनत लगती है, इतना बड़ा project, इतना कुछ हम करते वे आते हैं, तो I think सबसे बड़ा certificate अगर एक किसी actor को star बनाना हो, तो वो director से लेना चाहिए, जिस गाड़ी आएगी, हम सेंड़िच यह खाएंगे, शूट पर हम तुड़ा ले टाएंगे, आपने सब दिया है मुझे, नहीं मैंने दिया है आपको बड़ मैं बता रहा हूं, तो कई फिल्मे ना यही तक सिमटके रह जाती है, वो फिल्म नहीं बन पाती है, इसलिए commercial cinema अग होता है, देखिए हम independent filmmakers है, content cinema बनाते हैं, और content cinema के अंदर अपने सच्चाई और अपने passion को नहीं जोका, तो आप वहां के नहीं खड़े हो सकते हैं, जहां हम खड़े हैं, तो यह बहुत serious और dedicated profession है, और इसमें सब का support लगता है, एक actor के साथ में, director की combination, tuning, सब कुछ blind up होके य I think, जहां जिए इंडिया खड़ी हो, उसके पीछे, एक spot boy से लेके, एक light वाले से लेके, एक actor से लेके, हर उस इंशान का support है, इसलिए इतना possible हो पाया, और हम खुश आज जहां भी हैं, इतने बड़े corporates के बीच में, अगर हम knock कर रहे हैं, IMDb पे पीछने 11 दिन से हम लोग नमबर वन पे trend कर रहे हैं, रियल टाइम popularity के अंदर, तो I think, यह प्रूव करता है कि बड़ा पैसा बड़ी star होना ही सब कुछ नहीं होता, अच्छा content होता है, तो भी आप अच्छा काम कर सकते हैं, यह हैं इंडिया पर क्या message देगी audience को, यह आप से जाएंगी हैं, यही message द दानवंतरी मोदी जी की बात करें, राहूल कांदी की बात करें, इस देश के सरवोच नयायले की बात करें, यह सब इंडिया के नीचे आते हैं, और हमारी फिल्म का टाइटल है यह हैं इंडिया, तो I think, इंडिया से बड़ा कोई star नहीं है और यह हैं इंडिया से बड़ी क प्राइब कर दो है